वैशनो देवी के यात्रियों के लिए बड़ी खुश खबरी आपको बता दे बीड से राहत के साथ मिलेगी ठेडने की आधुनिक सुविदार जी हाँ विल्कुल सही सुन रहा है आई आई आपको बता देते हैं क्या खास बाते सामने आई हैं वैशनो देवी के यात्रियों क यात्रियों को इसी के लिए भवन के करीब दुर्गा भवन का निर्मान किया जा रहा है 4000 यात्रियों की शम्तावाले इस उच्छ सुविदाओं से लेस भवन पर 24.4 करोर की लागत आई है आपको ये भी बता दे कि इस परियोजना को 18 अगस 2022 को पूरा करने का लक्षय रखा गया है और उप्राजेपाल एवं श्री माता वेश्नो देवी श्राइन बोर्ड के चेर्मेन मनोत सिना ने बुद्वार को दुर्गा भवन का शिला नियास किया और इसी के साथ ये भी बता दे कि उप्राजेपाल ने परियोजना को 12 महीने के रिकॉर्ड अबदी में पूरा करने का एक आविशक जनशक्ती को समय पर जुटाने के लिए बोर्ड के CEO और कारेकारी एजिंसी को निर्देश दिये तीरत यातिरों के लिए अतिरिक्त सुविदाओं को बढ़ाने के लिए इस पांच मंजिला दुर्गा बवन में सभी आविशक सुविदाएं होंगी इसके अलावा क्लीन एनरजी का उप्योग करने के लिए एडिकेट प्रोविजिन मौजुदा स्टीपी के साथ साथ और रुपे पहले ही दिन के रूप में प्राप्त किये जा चुके हैं और अगले दो महीनों में एक करोड रुपे से अधिक राशी प्राप्त होने की उमीद है लास्ट मार्च में हुई बैठक में बक्तों को अधिक्तम सुविदाय प्रदान करने के अलावा संबंदित एजेंसियों को भवन का सुंधरय से डिजाइन करने के लिए निर्देश प्राप्त किये गए पिछले एक साल में बक्तों की सुविदा के लिए प्रसात के डाप वितरन, लाइफ दर्शन के लिए मुबाइल आप और इसी के साथ साथ ओनलाइन पंजिकरन आधी पर भी काम किया जा रहा है और इसके बाद बात करें कोविट प्रोटोकॉल्स की तो इसके पालन में यात्रा के स्मूथ ओप्रेशन के लिए बोर्ट प्रबंदन के प्रियासों की सहाधना की गई CEO रमेश कुमार ने बताया कि दुर्गा बवन का निर्मान सुक्रिप्तित मास्टर प्लान का हिस्सा है जिस स्कूल ओफ प्लानिंग और आर्किटेक्चर नहीं दिल्ली द्वारा क्या गया है Master Plan 2031 तक तीरत यात्रियों के लिए अधिक्तम अबास सुनिक्षित करने के लिए लक्षे को प्रात करेगा और आप सबी को ये भी बता दे श्री माता वैश्नो श्राइन गोर्ड और केंद्रे लोग निर्मान विबाग ने पहले ही दुर्गबवन के निर्मान के लिए एक समझोता ग्यापन पर हक्स्ताक्षर भी किये हैं और अब बात करेंगे पिल्ग्रिमेश टूरिजम की तो आपको बता दे इसमें डेवलप्मेंट राने के लिए सरकार ने योजनाय बनाई है उपराजिपाल मनोत सिना ने कहा कि जम्मो में धालमिक टूरिजम को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने माता वैश्नो देवी प तूरिजम शम्ता को बढ़ाया जा रहा है ये वे बता दे कि JSW Foundation ने पहले ही रियासी में शिफखोडी विरासत स्थल के सरक्षन और बहाली के लिए एक अध्यन किया है जम्मू रुपेवे ने जम्मू शहर के तीन प्रमुक मंदिरों को जोड़ा है आपको बता दे कि पीर तूरिस्ट स्थलों को लोगप्रिय बनाने के लिए जम्मू में तीन महीने लंबे उत्सफ का आयोजन करने की योजना भी तेह है प्रसाद योजना के तेहर जम्मू के परमंडल और उत्तरवाहिनी का काया कलब किया जा रहा है तो ये था बड़ा अपडेट आपके सामने जम्मू शहर के पिल्ग्रिमेश टूरिजम की डेवलप्मेंट से रिलेटेड इसी के साथ लाते रहेंगे और बड़े अपडेट्स आपके सामने देखते रहें सच्रिस नेटवर्क जहित